वेलकम टू सूर्या टिटोरियल्स तो स्टुडेंट्स आज हम लोग जो है क्लास 10 के फिजिक्स के चेप्टर Human Eye and the Colorful World में जो है Human Eye के डायग्राम को बनाना सीखेंगे इन्हें सिंपलस्ट वे तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो स्टुडेंट्स सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है आप लोगों को एक Convex Lens का Half Part बनाना है ठीक है और उसके बाद आपको इस Point से क्या करना है यहाँ से एक Circle Draw कर देना है कुछ इस तरीके से तो यहाँ पे Students आप लोगों को दिख रहाऊगा कि हम लोगों ने एक Human Eye का Outlook बना दिया है अब आपको क्या करना है आपको इसको Double करना है और इसको Double करते हुए Students जब आप लोग यहाँ पे आएंगे तो आप लोगों को क्या करना है यहां पे इसको थोड़ा सा open कर देना है कुछ इस तरीके से और फिर उसके बाद आप लोगों को इसको double करना है और यहां पे इसको इस तरीके से open कर देना है same case आप लोग क्या करेंगे यहां पे repeat करेंगे और यहां पे भी क्या करेंगे कुछ इस तरीके से इसको लेके चलेंगे और इस तरीके से open करतेंगे तो basically students हम लोगो अच्छे तरीके से पता है कि जो हमारी human eye होती ही उसमें तीन layers होती है तो हम लोगों को two layers order जोट करनी है और second layer हम लोगों को पता है कि उसमें red pigments होते हैं यहां से लोग ऐस को रेड डॉर करएंगे तो यह कहां तक जाएगी यह बेसिकली यहां तक जाएगी और यहां से ये इस तरीक नहीं एक है कर लिया कि यहां पर स्टूज्टेंट्स क्या होगा? यहां पर हमारा convex lens होगा क्योंकि हमारी आई के इंदर क्या होता है? convex lens होता है और इसको hold कौन सी muscles करते हैं? इसको hold basically cellulary muscles करते हैं तो यहां से हम लोग जो इनको hold करने के लिए इसको बना दे रहे हैं और इसको color कर दे रहे हैं और अच्छे से represent करने के लिए पहले students हम लोग diagram बनाना अच्छे से सीखेंगे और उसके बाद हम लोग जो है इसमें जो भी हम लोगों को labeling करनी है उसके बाद हम लोग इसकी labeling करेंगे तो हमारे convex lens कुछ इस तरीके से होता है अब students क्या होता है एक layer हम लोगों ने बना ली यह second layer बना ली अब third layer हमारी क्या कहलाती है रेटीना कहलाती है यह यहां तक रहेगी कुछ इस तरीके से और यहां पर students हमारा क्या होता है basically हमारा blind spot होता है और यहां से हमारी यह optic nervous system के साथ connected होती है तो यहां से students अगर हम लोग देखें तो हम लोगों ने क्या किया है हम लोगों ने अपने eye का output बना लिया है और यह जो iris है इसमें क्या होता है व होल होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं अब क्या बोलते हैं इसको मोग क्या ऐगा इसको तो यह हमारा क्या हो जाता है और यह में Sage therapist कौई लेन्स हो जाएगा स्टुडेंट्स यह विड्थी आने अध्यक्वार क्या हो जाएंगी यह हमारी सिल लियरी मसल्स हो जाएंगी जो क्या करती है हमारे कॉन्वेक्स लेंज को ओल्ड करती है यह थर्ड लियर हमारी क्या कहलाती है रेटीना कहलाती है फर्स्ट लियर को स्टुड़न हम लोग क्या बोलते है सेल लेवरा बोलते है और second year जो हमारी होती है इसको हम लोग बोलते हैं cornoid ठीक है students यह हमारी क्या हो जाएंगे हमारी optic nerve हो जाएंगी इसको हम लोग students क्या बोलते हैं इसको हम लोग बोलते हैं blind spot यहां से क्या होता है कि अगर हमारी image इस blind spot पर form होगी तो हम लोगों को image नहीं दिखाई देती है तो इस तरीके से students देखें तो हम लोगों ने जो है eye में जो भी important points थे उनकी leveling कर ली है अब 2 points और बचे हैं एक हमारा बच्चा है aqueous humor और एक बच्चा है wetrous humor ठीक है? तो students basically जो हमारी cornea और eye lens होता है उसके बीच में जो आप लोगों को space दिख रहा है इसमें कौन सा fluid field होता है इसमें हमारा aqueous humor फिल्ड होता है aqueous humor और यहाँ पे students basically eye lens और हमारे retina के बीच में क्या होता है jelly like substance फिल्ड होता है जिसको हम लोग बोलते हैं vitrous humor और यह जो पूरा spherical structure आप लोगों को दिख रहा है यह basically हमारी क्या है eyeball है तो हम लोग यह बोल सकते हैं कि हमारा spherical structure है इसको हम लोग क्या बोल देंगे eyeball बोल देंगे तो इस तरीके से students हम लोगों ने maximum parts की क्या कर लिए leveling कर लिए और last में आप लोग जो है यहाँ पे human eye लिख दीजेगा तो students अगर कहीं आप लोगों के board में जो है इसकी leveling आ जाएगी या कुछ parts को बताने का आ जाएगा तो आप लोगों को जो है अच्छे तरीके से eye का diagram easy way में बनाना आता है और उसकी leveling करनी आती है तो students अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शियर करें और कमेंट करें थैंक्स